तो चलिए आज बनाते हैं सब्जियों से भरपूर बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी खिचड़ी, वो भी कुकर में एकदम परफेक्ट नाप के साथ। सभी को खूब पसंद आएगा, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए हेल्दी और टेस्टी खिचड़ी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें कटे हुए सब्जियाँ लेना है, एक कटा हुआ प्याज, एक कटा हुआ आलू, बारीक बारीक कटा हुआ आलू लेना है, थोड़ा सा कटा हुआ फूल गोभी, गाजर, बीन्स और हमें लेना है थोड़ा सा मटर। आपको जो भी सब्जी पसंद है उसे डालें और जो नहीं पसंद करते हैं आप उसे स्किप कर सकते हैं। और अभी हमें एक बड़े बाउल में लेना है एक कटोरी चावल। आप कोई भी कप या कटोरी से चावल को ले सकते हैं। मैं ये छोटा बासमती चावल ली हूँ। आपके घर में जो भी चावल बनता है उस चावल से आप इस खिचड़ी को बना सकते हैं। उसी कटोरी से हमें लेना है दाल। आधा कटोरी से ज़्यादा हमें लेना है मसूर दाल और थोड़ा सा हमें इसमें डाल देना है चना दाल। और अभी हमें इसे चावल में डाल देना है। आप मूंग का दाल का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और अभी हमें इसे दो तीन पानी अच्छे से धो लेना है। दाल और चावल अच्छे से धुल चुका है, तो अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कुकर को और इसमें हमें डाल देना है दो चम्मच तेल। मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में इस खिचड़ी को बना सकते हैं या फिर घी भी आप डाल सकते हैं। तेल गरम हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच जीरा। जीरा को हमें हल्का ब्राउन होने देना है। अभी हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। जीरा ब्राउन हो चुका है, तो अभी हमें इसमें कटे हुए प्याज को डाल देना है। इसे हमें चला लेना है। प्याज को हमें बस आधा मिनट के लिए ही भूनना है, बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनना है। प्याज को भूनते हुए आधा मिनट हो चुका है, तो देख सकते हैं प्याज बहुत ज़्यादा भुना नहीं है, बस ये हल्का ही भुना है। अभी हमें इसमें डाल देना है सब्जियों को, आलू, और अभी हमें इसमें डाल देना है फूल गोभी को, क्योंकि आलू और फूल गोभी को थोड़ा ज़्यादा हमें भूनना है। हमें इसे धीमे धीमे हीट पे दो मिनट के लिए प्याज के साथ भूनना है। हमें इसे एकदम लो हीट पे भूनना है, नहीं तो प्याज जल जाएगा। थोड़े थोड़े देर में हमें इसे चलाते रहना है। जैसे ही ये हल्का भून जाएगा तभी हमें इसमें बाकी के सब्जियों को डाल देना है। इसमें डाल देना है बीन्स और गाजर। इसे चलाते हुए हमें एक मिनट के लिए भून लेना है। एक बार इस तरीके से खिचड़ी को ज़रूर बनाइएगा, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बनाना बहुत आसान है, बच्चों को भी ये खूब पसंद आएगा।
सारे सब्जियों को भूनते हुए थोड़ा देर हो चुका है तो अभी हमें इसमें डाल देना है कटा हुआ हरा मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। सब्जियाँ हल्का भून चुका है तो अभी हमें इसमें डाल देना है मटर को। मटर को हमें चलाते हुए आधा मिनट के लिए भूनना है, जिससे मटर का जो कच्चापन का टेस्ट है वो समाप्त हो जाएगा। अभी हमें गैस का फ्लेम लो रखना है। मटर को भूनते हुए आधा मिनट हो चुका है तो अभी हमें इसमें डाल देना है एक चम्मच कूटी हुई लहसुन अदरक। आप पेस्ट भी ले सकते हैं। इसे हमें चलाते हुए आधा मिनट के लिए भूनना है, जिससे लहसुन अदरक का जो कच्चापन का टेस्ट है वो समाप्त हो जाएगा। हमें इसे थोड़े थोड़े देर में चलाते रहना है। सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनना है। तो अभी आप देख सकते हैं, लहसुन अदरक भी अच्छे से भून चुका है। तो अभी हमें इसमें डाल देना है कटे हुए टमाटर को। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें गैस का फ्लेम लो कर लेना है और अभी हमें इसमें मसाले डाल लेना है। सारे मसाले छोटे वाले चम्मच से हैं। दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, आप तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। अभी हमें मसाले को चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। लो हीट पर हमें मसाले को एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनना है। इतने देर में मसाले अच्छे से भून जाएँगे। हमें गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है। अगर हाई फ्लेम पे आप मसाले को भूनिएगा तो मसाला जल सकता है। मसाले को भूनते हुए डेढ़ मिनट हो चुका है तो अभी हमें इसमें डाल देना है धुली हुई चावल और दाल को और अभी हमें इसे चला लेना है और अभी हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैं डेढ़ चम्मच नमक डाल रही हूँ। इसे भी हमें मिक्स कर लेना है और अभी हमें इसमें डाल देना है पानी। पानी हमें उसी कटोरी से डालना है जिस कटोरी से चावल लिए थे, चावल और दाल। हमें इसमें आठ कटोरी पानी डालना है। इतने पानी में एकदम परफेक्ट खिचड़ी बनता है। न बहुत ज़्यादा पतला होगा, न बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा, एकदम परफेक्ट बनेगा। पानी डालने के बाद हमें इसे चला लेना है।
और अभी हमें कुकर का ढक्कन लगाकर इसे हमें लो टू मीडियम हीट पे दो सीटी आने तक पकाना है। इतने में चावल और दाल एकदम अच्छे से पक जाता है, इससे ज़्यादा हमें सीटी नहीं लगाना है। अभी कुकर का प्रेशर निकल चुका है तो अभी हमें इसका ढक्कन हटाकर इसे चेक करना है। तो अभी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट खिचड़ी बना है, न बहुत ज़्यादा गाढ़ा है न बहुत ज़्यादा पतला है। अगर आपका खिचड़ी थोड़ा गाढ़ा हो गया तो आप इसमें थोड़ा गर्म पानी डाल सकते हैं। और अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता, इसे भी हमें चला लेना है। और अभी हमें इसमें तड़का लगाना है। तड़का लगाने के लिए गैस पे चढ़ा देना है कलछुल को। इसमें डाल देना है एक चम्मच तेल। तेल गरम हो चुका है तो वन फोर चम्मच जीरा डालना है। जीरा को हमें ब्राउन होने देना है। जीरा ब्राउन हो चुका है तो अभी हमें इसमें डाल देना है एक लाल मिर्च। और अभी हमें इसमें खिचड़ी में तड़का लगा देना है। तड़का लगाते के साथ हमें कुकर का ढक्कन लगा देना है। थोड़ी देर बाद हमें इसे सर्व करना है। देख सकते हैं एकदम परफेक्ट बना है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.